अब उनकी हिम्मत नहीं पड़ रही है कि जहां पर मेजोरिटी के लोग रहते हैं वहां चुनाव लड़ने की हिम्मत नहीं है। ये आतंकवादी hindu की सजा उनको मिल चुकी है और इसलिए भाग, भाग करके जहां मेजोरिटी minority में है वहां शरण लेने के लिए मजबूर हो गए।
श्री नरेंद्र मोदी ने आज Wardha में, जो बापू की धरती है, congress अध्यक्ष श्री राहुल गांधी के वायनाड से चुनाव लड़ने पर प्रश्न उठाकर देश की सनातन परंपरा को चुनौती दी है। मोदी जी ने देश के स्वतंत्रता सेनानियों व अंग्रेजी हुकूमत से लड़ते हुए स्वतंत्रता संग्राम में कुर्बान हुए वीरों, उनकी कुर्बानी को अपमानित करने का नाकाबिले माफी कार्य भी किया। मैं फिर दोहराता हूं, मोदी जी ने देश के स्वतंत्रता सेनानियों व अंग्रेजी हुकूमत से लड़ते हुए स्वतंत्रता संग्राम में कुर्बानी देने वाले वीरों की को अपमानित किया है। ये नाकाबिले माफी कार्य है। मोदी जी को न भूगोल की जानकारी है, न इतिहास की, न स्वतंत्रता संग्राम की और न ही इस देश की गंगा जमुनी तहजीब की। क्या मोदी जी व भाजपाइयों को यह जानकारी भी है कि वायनाड मशहूर स्वतंत्रता सेनानी Pazhassi Raja, जो कोट्टायम रॉयल डायनेस्टी के प्रमुख थे, उनकी कर्मभूमि है, जिन्होंने अंग्रेजी हुकूमत से दक्षिण भारत में आगे बढ़कर जमकर लोहा लिया और पहली बार दक्षिण में अंग्रेजों से गुरिल्ला युद्ध लड़कर उन्होंने वीर गति प्राप्त की। Pazhassi Raja, they, they pronounce it better, I am Parasi Raja, Pazhassi Raja. क्या मोदी जी व भाजपाइयों को यह जानकारी भी है कि wayanad केरल में लवकुश मंदिर के नाम से मशहूर है, जाना जाता है? तो क्या आप भगवान श्री राम को भी अपमानित करेंगे? क्या मोदी जी व भाजपाइयों को यह जानकारी भी है कि वैथीरी वायनाड में jain समाज का इकलौता mirror temple है?
क्या मोदी जी व भाजपाइयों को यह जानकारी भी है कि wayanad में सबसे ज्यादा आदिवासी जनसंख्या है और आठ अलग-अलग ट्राइब्स के आदिवासी wayanad के अंदर अपना जीवन व्यतीत करते हैं और तरक्की में भागीदारी करते हैं? क्या मोदी जी को यह जानकारी भी है कि wayanad का नाम वायल नाडु यानी कि विलेज ऑफ पैडी फील्ड्स के नाम से जाना जाता है? wayanad किसानों की कर्म भूमि है। wayanad के अंदर सबसे बेहतरीन फसल होती है कॉफी, चाय, पेपर, कार्डेमोम, रबड़, इनकी खेती के लिए पूरे देश में wayanad मशहूर है। यह देश के किसानों की कर्मभूमि भी है। क्या मोदी जी व भाजपाइयों को यह जानकारी भी है कि wayanad में 90% साक्षरता है? यह इस प्रकार का तरक्की पसंद मेहनतकश किसानों का इलाका है। क्या मोदी जी व भाजपाइयों को यह जानकारी भी है कि wayanad में सेंसस के मुताबिक 50% जनसंख्या यानी आधी जनसंख्या hindu समाज की है और इस देश की परंपराओं के अनुसार सबसे अधिक आदिवासी, दलित, पिछड़े और अलग-अलग धर्मों के लोग यहां मिलकर केरल और देश की तरक्की के लिए काम करते हैं। क्या मोदी जी को इस बात की समझ है, जानकारी है कि धर्म के आधार पर लोगों को बांटने का कुकृत्य करने पर रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 123 का करप्ट प्रैक्टिस कर उन्होंने उल्लंघन किया है? प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी, आपको पूरे देश से माफी मांगनी चाहिए और चुनाव आयोग को संज्ञान लेकर यह एक करप्ट प्रैक्टिस है section 123 representation of people act में प्रधानमंत्री के खिलाफ निर्णायक कार्रवाई करनी चाहिए।